Hello Libra, welcome to our angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं कि यहाँ पर आपकी न्यू बिगनिंग्स में क्या रखा है, यूनिवर्स ने आपके लिए क्या प्लान किया है। आइए देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड Libra, क्या है न्यू Beginnings में। एनवी, ओके Libra, आप किसी से जेलस फील कर सकते हो या कोई आपसे जेलस फील कर रहा है। आपके पास जो है ना उसको वही चाहिए, ठीक है। तो आपसे जलने वाले लोग आपके न्यू Beginnings में आते दिखाई दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि शायद आप तरक्की कर रहे हो, आप ग्रो कर रहे हो, और जब इंसान ग्रो करता है या आगे बढ़ता है ना तो उसको पैर खींच के गिराने वाले बहुत आ आ जाते हैं, ठीक है। हमारे कमेंट बॉक्स में ही देख लीजिए, कुछ लोग आ जाते हैं, ठीक है, हेट देने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जब आप ग्रो कर रहे होगे, आगे बढ़ रहे होगे, अपना काम कर रहे होगे ना, कोई ना कोई, जबकि उनसे मेरा कोई लेना देना ही नहीं है दूर दूर तक, उनका आपसे कोई खास लेना देना नहीं होगा, बट वो नहीं चाहेंगे, वो नहीं चाहेंगे कि आप तरक्की करो, ठीक है। वो गिराएंगे, बुरा बोलेंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे आपके बारे में, ठीक। आइए देखते हैं और क्या कार्ड्स आपके लिए बता रहे हैं, पर उनको वही चाहिए जो आपके पास है। सेम ये फीलिंग्स आपके अंदर भी आ सकती है किसी को लेके। आप हो सकता है खुद को आप किसी से कंपेयर कर रहे हो और आपको लग रहा है यार वो ज़्यादा ग्रो कर रहा है, मैं कम कर रहा हूँ, या वो ज़्यादा कमा रहा है या मैं कम कमा रहा हूँ, या उसके पास बहुत अच्छा पार्टनर है, मेरे पास तो कोई है ही नहीं, मैं तो सिंगल हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके अंदर ऐसा लेके आ सकती है कि यार काश मेरे पास भी कोई होता, ठीक है, उसकी लाइफ तो बहुत अच्छी है। तो ये तरह, इस तरह की भावनाएँ आपके अंदर भी आ सकती है। तो थोड़ा सा इन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ या जा रही हूँ, ठीक है। आइए देखते हैं। मेमोरी, ओके, आपके लिए मेमोरी का कार्ड आया है तो मैं देख रही हूँ शायद पास्ट का कुछ ऐसा आप लेकर अपने फ्यूचर में भी जा रहे हो, ठीक है, और शायद अपने पास्ट को अभी भी याद करते हो या मुड़ मुड़ के देखते हो, ठीक, वो मेमोरीज से अभी भी बाहर नहीं निकले हो। आप में से कुछ लोग मेमोरीज से लेसन्स लेके निकले हैं, ठीक है। यहाँ पे चमकता हीरा देखिए, और ये जो ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, ट्रांस में ट्रांसफॉर्मेशन आपका चल रहा है, अभी पूरी तरीके से हुआ नहीं है, ये इन प्रोसेस है, जिसकी वजह से ये नेगेटिव एनर्जीज अभी भी आपको अफेक्ट कर रही हैं, अगर ये आपके अंदर है तो। नहीं तो आप में से कुछ लोग मुझे एज अ जेम दिख रहे हो, जेम्स हीरा की तरह चमक रहे हो, ठीक है, क्रिस्टल की तरह सॉरी चमक रहे, हीरा तो डायमंड हो जाएगा फिर। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आप जो है ना चमक तो रहे हो, लेकिन लोगों की जो रोशनी ना आपकी चमक की, वो लोगों की आंखों में गड़ रही है, इसलिए वो आपको आगे बढ़ता नहीं देख पा रहे, ग्रो करता नहीं देख पा रहे यहाँ पर। तो इस तरह की सिचुएशन आपके लिए बनती मुझे दिख रही है। आइए देखते हैं।
और हो सकता है ये लोग आपके कुछ पास्ट के ही लोग हैं जो आपको अभी भी देख रहे हैं, मतलब आप इनको छोड़कर आगे बढ़ चुके हो, बट स्टिल उनकी आईज़ आप पे ही हैं। एक चीज़ जो और मुझे नज़र आ रहा है वो क्या, अगर ये आप हो, अगर ये आप हो तो मैं देख रही हूँ आप अपने लाइफ में नहीं देख रहे हो, आप दूसरों की लाइफ में ज़्यादा झांक रहे हो, ठीक है। ये उनके लिए है, सबसे रेजोनेट नहीं करेगा, पर आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो अपने लाइफ में कम और दूसरों की लाइफ में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, कोई मुझसे कितना आगे निकल रहा है। यहाँ पे मैं कहूँगी ग्रैटिट्यूड करना आपके लिए अच्छा होगा। अपनी जो हैप्पीनेस है, अपनी लाइफ में जो ब्लेसिंग्स है उसको काउंट करना है। फिलहाल तो मैं आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स आता देख रही हूँ। ये अगर देखा जाए तो सन का कार्ड है, यहाँ सनफ्लावर भी है, यहाँ दो बार सन भी है, हैप्पीनेस का कार्ड है। ये एक्चुअली अगर टैरो में देखें तो सन का कार्ड है। तो सन का कार्ड न्यू बिगनिंग्स कह सकते हैं, new job, good news, pregnancy, happiness, हर चीज़ यहाँ पे न्यू आपके लाइफ में आते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है। तो हैप्पीनेस आपके लाइफ में आते दिखा रही है और हो सकता है मोस्टली जिस तरह से आपका कार्ड आ रहा है ये दूसरे हैं जो आपसे जल रहे हैं, आपकी खुशियों से जल रहे हैं, आपको ग्रो करता नहीं दिख रहे। अब तो सूर्य आपका चमक रहा है कह सकते हैं, या आप सूर्य की तरह चमक रहे हो, मौका आपको मिल रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही है, पर लोग जो है ना वो आपसे जल रहे हैं, लोग आपको ग्रो करता नहीं देख पा रहे हैं। आइए देखते हैं। ओके, दो से ज़्यादा कार्ड आए हैं तो मैं नहीं लूँगी यहाँ पर। Universe please guide. Okay, escape. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, या तो आप किसी चीज़ से भाग रहे हो, किसी किसी परिस्थितियों से जिसको आपको सच में फेस करना चाहिए था अपने लाइफ में, ना कि उससे भागना चाहिए था। तो भागने से आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला। आप अपनी लाइफ में जो भी चीज़ देख रहे हो उसमें उससे आपको फेस करना होगा, भागने से कुछ नहीं होगा। वो बार बार आपके सामने आके खड़ी हो जाएगी वो परिस्थिति, जब तक आप उसको फेस करके ख़त्म नहीं कर देते, ठीक है। और मुझे कुछ लोग स्केप ऐसे भी करते दिखाई दे रहे हैं कि आपको पीस चाहिए, आपको शांति चाहिए, आपको शायद ये दुनिया क्या है, दुनिया की सच्चाई क्या है, ये सब पता चल चुका है और आप ना चाहते हो कि मैं मेडिटेट करूँ, थोड़ा सा इस शोर गुल से, इस दुनिया के शोर गुल से थोड़ा अलग हो जाऊँ, शांति से मेडिटेट करूँ, मेडिटेट करके अपना माइंड शांत कर सकूँ। तो एक इस दुनिया से थोड़ा स्केप आपको मिल सकता है जब आप मेडिटेट करते हो तो। ये उस तरह का भी स्केप है। और कुछ लोग तो ऐसा लग रहा है कि अपनी परिस्थितियों से भाग रहे हैं, चीज़ों से भाग रहे हैं, तो ये भागना आपके लिए कोई सलूशन नहीं होगा, ठीक है। तो ये सही नहीं है आपके लिए। लेट्स सी आपके लिए और क्या मैसेज है यहाँ पे। Universe please guide.
Five of swords. Conflicts हो सकते हैं, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, ठीक है, उनसे हो सकते हैं जो आपका बुरा चाहते हैं, या आप कुछ बुरा सोच रहे हो, ठीक है, या कोई आपसे आपका कोई जंग है जो आपको फाइट करनी चाहिए, फाइव ऑफ सोर्ड्स है, तो उसमें भी आप शायद आप डर रहे हो अपोनेंट से, आप उसको फेस नहीं करना चाहते, जबकि आप हो पावरफुल, और आप अगर सिर्फ उससे लड़ो भी ना तो भी शायद आपकी जीत हो, बट आप नहीं करना चाहते हो, आप भाग रहे हो परिस्थितियों से। एज अ फाइटर आपको फाइट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर लोग खुद आके आप पे मतलब तलवार चला रहे हैं या लोग आपके अगेंस्ट जा रहे हैं तो आपको मुंह तोड़ जवाब तो देना पड़ेगा। आप कहीं भाग के तो कुछ कर नहीं सकते, कॉवर्ड कहलाओगे कि डरपोक है, ये तो भाग गया, ये तो डरता है, ठीक है। तो अपनी परिस्थितियों से फेस करो, उसको लड़ो, भागना कोई कभी भी कोई ऑप्शन नहीं होता या सोल्यूशन नहीं होता कह सकते हैं। तो ये आपकी रीडिंग है, अगर आपको अच्छी लगी हो, रेजोनेट की हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you for watching.